आज के इस वीडियो में बात करेंगे फिक्स प्रिंसिपल के बारे में। इसके बाद जो dilution method, dye dilution method और इसके बाद जो है जो हमारी होती है इकोकार्डियोग्राफी। ठीक है, इकोकार्डियोग्राफी बहुत सिंपल है, वो जो है नॉर्मली वेव्स के द्वारा की जाती है और डाई डाइल्यूशन मेथड भी सिंपल ही है। उसमें क्या करते हैं हम इंजेक्शन पे डाई मिलाते, पहले हम क्या करते हैं जो वेंस होती है वहाँ से आर्मी की वेंस से क्या करते हैं हम वीनस ब्लड निकालते हैं, उसमें डाई मिक्स करते हैं और फिर उसको लगाते हैं। फिर जब पूरे सर्कुलेशन पे जाती है पहले पर, और सर्कुलेशन के बाद फिर आर्टरी से निकाल के फिर उसको मेजरमेंट करते हैं। तो वो भी सिंपल है, लेकिन फिक्स प्रिंसिपल जो है इसको समझना ज़रूरी है। ये बहुत ही कम किया जाता है क्योंकि इसमें हमको कैथेटर डालना पड़ता है बॉडी पे। ठीक है, तो इसको समझने के लिए क्या है, इसमें डायग्राम देखते हैं इसका। देखो सबसे पहले देखो ये हमारा क्या है, इसको मान लो लंग्स है और ये हमारा क्या है, हार्ट है। ठीक है, तो सबसे पहले मैंने इसमें बताया कि हम सबको सबसे पहले इसमें क्या है, कैथेटर डालना पड़ेगा। कैथेटर कहाँ से डालेंगे, तो देखो हमको सबसे पहले मान लो कि बात हमारे पास ये क्या है, आर्टरी है। ठीक है, यहाँ पर मान लो कि बात ये हमारा कोई ऑर्गन है और ये हमारे पास क्या है, यहाँ से जो है ये वेंस है। ठीक है, तो ये हार्ट में, हार्ट के हम आ, जो क्या करना हमको ब्रेकियल वेन, यहाँ पर हमको ब्रेकियल वेन होती है, ब्रेकियल वेन से क्या करना हमको कैथेटर डालना है और उसको हमको कहाँ ले जाना, एट्रियम से वेंट्रिकल। तो वेंट्रिकल से ब्लड ले सकते हैं, मेजरमेंट कर सकते हैं, या फिर यहाँ से जो पल्मोनरी आर्टरी होती है वहाँ से, वहाँ उसका जो है मेजरमेंट करते हैं, आ, कितना है उसका ऑक्सीजन। फिर इसके बाद जो है आर्टरी के लिए लेते हैं। तो आर्टरी के लिए भी हम क्या कहते हैं, ब्रेकियल आर्टरी से लेते हैं कहीं से, तो ब्रेकियल आर्टरी किसी भी सिस्टमिक आर्टरी से ले सकते हैं। ठीक है, तो ब्रेकियल आर्टरी से हम ले लेते हैं, लेकिन वीनस के लिए मैंने बता दिया राइट वेंट्रिकल या फिर पल्मोनरी आर्टरी से ले सकते हैं। लेने के बाद क्या करते हैं हम, इन दोनों का तो देख लिए कि इसमें ऑक्सीजन का क्या है। अब इसके बाद हमारे टोटल बॉडी या फिर हमारे लंग्स, ठीक है, जो लंग्स है यहाँ पर, तो ये लंग्स कितना कंज्यूम कर रहा है वो देखते हैं। तो ये लंग्स मान लो कि बाद हमारा 200 मिलीलीटर क्या कर रहा है, कंज्यूम कर रहा है एक मिनट पे। ठीक है, और यहाँ का अभी हमने मान लो कि बात कैथेटर डाल के निकाले तो ये हमारा कितना निकला, 160 एम एम एच जी निकला मान लो की बात, जैसे कि यहाँ पर दिया है ये देखो। ठीक है, 200 हमारा लंग्स का निकला और 160 इसका और आर्टरी का निकला 200, दोनों में से घटाएंगे हम तो 40 और दोनों से 5 लीटर पर मिनट हमारा क्या आ गया, कार्डियक आउटपुट आ गया। तो इस प्रकार से हम सिंपल सा इसको निकाल लेते हैं। ठीक है, तो ये था हमारा फिक्स प्रिंसिपल। इसको बहुत कम उपयोग करते हैं क्योंकि इसमें कैथेटर डालना पड़ता है।
आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कार्डियक आउटपुट और उसके मेजरमेंट और फैक्टर के बारे में। उससे पहले हम एक इंपॉर्टेंट जो टर्म आती है उसको देखते हैं, जो है एक Pre Load और आफ्टर लोड। बहुत कन्फ्यूजन होता है ये Pre Load और आफ्टर लोड, तो इसको हम इतने अच्छे तरीके से समझेंगे कि बहुत कम टाइम में जो है अच्छे से याद हो जाएगा। तो देखो सिंपल सा लॉजिक है Pre Load और आफ्टर लोड याद करने का। प्री लोड का मतलब क्या होता है, नाम से ही पता चल रहा, प्री लोड, ठीक है। प्री लोड का मतलब क्या होता है कि जैसे कि देखो हमारे पास यहाँ पर कोई हार्ट है, ठीक है, इसको डायग्राम से देखते हैं। ये हमारा क्या है, फोर चैम्बर का ये हार्ट है, जिसमें से यहाँ पर क्या है, देखो सबसे पहले एट्रिया से ब्लड आता हमारा नीचे, तो ये हमारा मान लो कि बात पूरा का पूरा यहाँ पर क्या हो गया, ब्लड भर गया, ठीक है। तो एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम मतलब एंड में जितना यहाँ ब्लड भर गया, अब भरना बंद हो गया, मतलब एंड डायस्टोल के एंड में, ठीक है। तो यहाँ की मसल क्या हो जाएंगी, स्ट्रेच होके रह जाएंगे, क्योंकि इतना वजन झेल के रखी है ना इन्होंने, किसका, पूरे के पूरे फ्लूइड का। तो इसको कहते हैं प्री लोड, मतलब एक प्रकार का प्रेशर होता है जो उतने ब्लड को क्या करके रखा, भर के रखा। तो इसलिए या प्री लोड क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि ये सबसे पहले वाला फोर्स है, इसलिए इसको प्री लोड बोल रहे हैं। तो फिर आफ्टर लोड क्या होगा, तो आफ्टर लोड क्या होता है कि इसको होना रहता है एजेक्ट, तो इसके बाद क्या होगा जी, एजेक्ट होगा यहाँ से, ठीक है। अरोटा के द्वारा क्या, आयोटा के द्वारा क्या होगा जी, एजेक्ट होगा। तो एजेक्ट होगा, लेकिन ऊपर क्या है, आयोटा से जब जाएगा तो यहाँ पर क्या है, आयोटिक वॉल्व लगे हुए हैं, जिसको सेमिलुनार वॉल्व भी कहते हैं, तो वो बंद हैं अभी, ठीक है। तो अब जो है थोड़ा और प्रेशर लगाएगा, ठीक है। पहले से था प्री लोड वाला था, अब उसके बाद जो है इसको पंप करने के लिए फिर एक और प्रेशर लगाएगा, है ना, जो एरोटिक वॉल्व पे लगेगा, और फिर ये लास्ट टाइम में जाके खुल जाएगा। तो खुलने से पहले का जो प्रेशर है, ठीक है, वो होता है आफ्टर लोड। तो समझ में आया, प्री लोड मतलब कि जो वॉल्यूम के कारण जो लोड या प्रेशर है, तो वो प्री लोड। उसके बाद जो है आयोटा से जो जाने के लिए उस वॉल्व पे लगने वाला प्रेशर को आफ्टर लोड कहते हैं, क्योंकि ये बाद में लग रहा है ना, पहले तो फ्लूइड के कारण लगा, फिर उसके बाद अब बाहर निकलने के लिए वो आयोटा पे लगा रहा था, दूस बाद में लग रहा तो उसको आफ्टर लोड कहते हैं। सिंपल सा लॉजिक। अब इसकी डेफिनेशन देखते हैं। तो प्री लोड की डेफिनेशन सिंपल सा यही है जो मैंने बताया, क्या है कि इसको हम ऐसे बोल सकते हैं, volume of the blood filled in the ventricles just before the contraction start, है ना। मतलब कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट होने से पहले क्या होता है कि जो वॉल्यूम भरा रहता है उस वॉल्यूम के कारण जो प्रेशर लग रहा है वही तो प्री लोड है। दूसरी टर्म में बोले तो pre load is the end diastolic volume, जो डायस्टोल एंड हो गया ना, तो एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम को भी हम प्री लोड बोलते हैं। तीसरी डेफिनेशन है degree of tension on the muscle just before the contraction start, मतलब कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट होने के पहले कितने डिग्री ऑफ का degree of the tension on the muscle, कि उस अब कार्डियक मसल है तो वॉल्यूम को झेल के रखी है तो वो क्या उसमें टेंशन लग रहा है, तो उसको भी प्री लोड कहते हैं। तो सिंपल से समझ में आ गया होगा, अब कन्फ्यूजन नहीं रहेगा कि प्री पहला क्या है। तो ये प्री लोड इस टाइप से जो है अंडरस्टैंडिंग कर सकते हो, जो सिंपल। आफ्टर लोड का भी अब डेफिनेशन देखो, इसका क्या, load against the which muscles exert the its contractile force. जो मसल्स रहेंगी अब वो फोर्स लगाएंगी, लोड लगाएंगी, किस पे लगाएंगी, तो एरोटिक प्रेशर पे। तो aortic pressure against which the ventricle, तो एरोटिक प्रेशर आयोटा क्या है, नीचे की ओर प्रेशर लगा रहा है, वेंट्रिकल ऊपर निकलने के लिए प्रेशर लगा रहा है, लेकिन आयोटा के कारण लग रहा है ना, आयोटिक वॉल्व के कारण, खोलने के कारण उसको खोलना है, तो आयोटिक आयोटा और आयोटिक वॉल्व के कारण लगने वाले प्रेशर को आयोटिक प्रेशर बोलते हैं। तो उसके अगेंस्ट में लगने वाला, क्योंकि किसके वेंट्रिकल जो पंप करेगा उसके अगेंस्ट में, तो इसको बोलते हैं। ये तीसरी परिभाषा बोल सकते हैं resistant against the which ventricle must contract, जो रेसिस्टेंट लगता है अगेंस्ट द वेंट्रिकल के, सिंपल सा। तो आफ्टर लोड भी समझ में आ गया। तो Pre Load After Load इससे रिलेटेड है। अब देखो पहला एक कन्फ्यूजन रहता है इसमें कि आफ्टर लोड में या प्री लोड में किसमें फ्रैंक स्टार्लिंग लॉ आएगा, तो प्री लोड में ही आता है। प्री लोड में क्यों आता है, क्योंकि वो फ्रैंक स्टार्लिंग लॉ लॉ जो है एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम जितना ज़्यादा रहेगा उस पर ये लागू होता है। तो greater is the end diastolic volume, तो ये भी ज़्यादा रहेगा। तो greater is stretch of the cardiac muscle भी क्या होती है, ज़्यादा स्ट्रेच करती है उस टाइम में ना, इसलिए वो उसी में लगता है, आयोटिक वाले पे नहीं लगता ये, ठीक है। तो ये तो समझ में आ गया होगा फ्रैंक स्टार्लिंग लॉ भी। अब इससे रिलेटेड क्या होता है, एक और कंसेप्ट होता है जो बहुत ज़रूरी है, वो ये है कि भाई हेट्रोमेट्रिक रेगुलेशन और होमोमेट्रिक रेगुलेशन, इससे भी लिंक है प्री लोड और आफ्टर लोड। कैसे, तो प्री लोड जो है हेट्रोमेट्रिक रेगुलेशन से लिंक है और जो हमारा आफ्टर लोड है वो होमोमेट्रिक से है ना। तो हेट्रोमेट्रिक रेगुलेशन में क्या होता है, वो force of contraction initial length पे ए, के बरा आ, क्या होता है, अनुक्रमानुपाती होता है। तो इसी को हम बोलते हैं कि फ्रैंक स्टार्लिंग लॉ, तो ये हेट्रोमेट्रिक रेगुलेशन भी बोलते हैं इसको, ठीक है। और होमोमेट्रिक में क्या हो जाएगा कि वो आफ्टर लोड पे करता है। आफ्टर लोड मतलब फोर्स ऑफ कंट्रैक्शन है ना, तो वो आफ्टर लोड पे भी करता है, आयोटा पे जो लग रहा है। अब उसके अलावा वो क्या करता है, मेनली जो सिंपैथेटिक और पैरासिम्पैथेटिक भी करता था। मेनली आयोटिक फोर्स, फोर्स था और दूसरा मेन जो है सिंपैथेटिक स्टिमुलेशन और पैरासिम्पैथेटिक।